नमस्ते प्रिय दर्शकों, चलिए आज हम ये देखते हैं कि UNIVERSE आपको क्या MESSAGES देना चाहते हैं। आपके लिए एंजल्स की तरफ से, ऑलमाइटी की तरफ से क्या चैनल्ड MESSAGES हैं और आपको क्या गाइडेंस देना चाहते हैं। You know divine powers जो है या एंजल्स, वो आपको क्या गाइडेंस देना चाहते हैं, देख लेते हैं। ये एक टाइमलेस रीडिंग है। उम्मीद है जो MESSAGES आपको अभी मिलने वाली है वो MESSAGES आपको मदद करेंगी सही डिसीजन लेने के लिए और you know life में खुश रहने के लिए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, पेज को फॉलो कीजिए और वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। प्रिय दर्शकों, चलिए रीडिंग को स्टार्ट करते हैं। देखते हैं आपके लिए क्या MESSAGES हैं, divine messages from the universe. Dear divine tarot deck, dear almighty, मेरे व्यूअर्स जो मेरे साथ अभी जुड़ गए हैं, my dear collective, मेरे व्यूअर्स के लिए, कलेक्टिव के लिए काइंडली ये बोलिए कि उनके लिए क्या MESSAGES है। ये एक टाइमलेस कलेक्टिव टैरो रीडिंग है। Dear tarot, dear almighty, what are the channeled messages for my viewers who are watching me now? Amen. चलिए देख लेते हैं क्या MESSAGES हैं। ओके, यस, ऑलराइट। अभी हम कार्ड को, हमने डेक को डिवाइड कर लिया है। Alright, okay, interesting, alright, wow, okay, beautiful. प्रिय दर्शकों, देखिए आपके लिए क्या MESSAGES हैं UNIVERSE की तरफ से। ये मैसेज और ये जो गाइडेंस आपको मिलने वाली है, ये आप डेफिनेटली अपनी लव लाइफ में इसे अप्लाई कर सकते हैं, या आप अपने करियर में भी अगर आप चाहें तो, अगर इस मैसेज से, डिवाइन MESSAGES से आपको कोई इंस्पिरेशन मिल रही है तो वो आप अपने करियर या लव लाइफ कहीं पे भी इसे इन MESSAGES से इंस्पायर्ड होके काम कर सकते हैं। तो प्रिय दर्शकों, एक पॉजिटिव चेंज जो आप चाहते हैं अपनी लाइफ में, वो कहीं ना कहीं एक डिले होता हुआ मुझे दिख रहा है।
तो कुछ समय से आप यही सोच रहे हैं कि कोई पॉजिटिव बदलाव आना चाहिए, लेकिन देखिए प्रिय दर्शकों, ये कार्ड रिवर्स आ गया है। इसका मतलब वो पॉजिटिव बदलाव, पॉजिटिव चेंज डिले हो गया है। तो वो पॉजिटिव बदलाव आपके रिलेशनशिप में हो सकता है, लव लाइफ में, या आपके करियर में भी हो सकता है। गौर से देखिए इस कार्ड को प्रिय दर्शकों, पेज ऑफ स्वॉर्ड्स का रिवर्स आना मतलब कहीं ना कहीं आप में नॉलेज या जानकारी की थोड़ी सी कमी हो सकती है। आपको और ज़्यादा नॉलेज गेन करना है। आपको अपने जो आइडियाज़ हैं, वो जो आइडियाज़ हैं उन्हें अच्छी तरह इस्तेमाल करके आगे बढ़ना है। और प्रिय दर्शकों, <clears throat> अपने प्लान्स के बारे में, जो आपके प्लान्स हैं अपने रिलेशनशिप में, करियर में, ये सब सब पहले ही दूसरों को रिवील मत कीजिएगा। ऐसा करने से कोई काम बनते बनते रह, रह जाते हैं। कोई ऐसा काम हो सकता है जो होने ही वाला है, लेकिन क्योंकि आपने सबको बता दिया तो उसकी वजह से ना आप इसे ईवल आई बोले या जो भी बोले, वो काम होते होते भी नहीं होता है। तो थोड़ा सावधान रहिए, जो भी आपके प्लान्स हैं वो आप तक रखिए और उस पर काम कीजिए। सक्सेसफुल होने के बाद उसके बाद आप सबको बोलिए, ठीक है। तो let success make the noise, ये बोलते हैं ना, तो ये याद रखिएगा। प्रिय दर्शकों, अब चलते हैं आपके लिए और क्या MESSAGES है देखते हैं। देखिए, यही बात है कि आप फुलफिलमेंट चाहते हैं, आप कोई डिज़ायर को मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, आप एक नया घर लेना चाहते होंगे या फिर एक हैप्पी होम बिल्ड करना चाहते हैं अपने पार्टनर के साथ, लेकिन कहीं ना कहीं वो सपना अधूरा रह जाता है। तो क्योंकि देखिए ये कार्ड जब रिवर्स आता है तो हमें ये डेफिनेटली ये मैसेज आपको UNIVERSE दे रहे हैं कि वो आपका वो जो सपना है आपके ड्रीम होम का, वो पूरा हो सकता है, थोड़ा वक्त लगेगा। तो आपको क्या चाहिए? आपको साहस, कॉन्फिडेंस के साथ अपने लक्ष्य की ओर आगे बढ़ना चाहिए। कॉन्फिडेंस, साहस, इच्छा शक्ति, will power के साथ। अब देखते हैं प्रिय दर्शकों आपके लिए और क्या MESSAGES हैं। ओके, नाइट ऑफ वॉन्ड्स, ये कार्ड रिवर्स आया है। इसका मतलब ये है कि प्रिय दर्शकों, आपके मन में बहुत कुछ करने की इच्छा तो है, लेकिन यही बात मैं देख रही हूँ कि कॉन्फिडेंस और करेज, साहस, आत्मविश्वास की कमी है। प्रिय दर्शकों, आत्मविश्वास की कमी होने से जो हम सही कर रहे हैं वो काम भी हम अच्छी तरह कर नहीं पाते। हमारे अंदर कोई भी खामी अगर ना भी हो, हमारी सोच भी अच्छी है, हम जो करने जा रहे हैं वो भी सही है, लेकिन अगर सेल्फ कॉन्फिडेंस की कमी है तो फिर वो काम करने में हमें तकलीफ़ होगी, वो उस काम में सफल होना हमारे लिए मुश्किल हो जाता है। तो सेल्फ कॉन्फिडेंस बहुत ज़रूरी होता है और इच्छा शक्ति, इच्छा शक्ति को हमेशा जगा के रखना वो बहुत ज़रूरी है। जब आप किसी भी चीज़ को पाना चाहेंगे ना, तो UNIVERSE वो चीज़ आपको देगी, ज़रूर देगी। आप जब उस चीज़ को पाना चाहेंगे तब आपको कुछ इस तरह से उसके पीछे जाना पड़ेगा। देखिए इस इमेज को गौर से। इस इमेज में जो सोल्जर है वो घोड़े पे सवार होके अपने लक्ष्य की ओर आगे बढ़ रहा है, ठीक है, तो ही हम अपने गोल तक पहुंच सकते हैं। लेकिन अगर ऐसा कार्ड आ गया, इसका मतलब कहीं ना कहीं हमारी ऊर्जा में, हमारे मनोबल में कमी है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। UNIVERSE आपको बोलना चाहते हैं कि अपने will power को जगाइए, इच्छा शक्ति को, क्योंकि आपने सुना होगा where there is a will there is a way. अब देखते हैं प्रिय दर्शकों आपके लिए क्या मैसेज है। हाँ, अगर आप कोई टॉक्सिक रिलेशनशिप में हैं, यहाँ पे मैं मैरिटल रिलेशनशिप, मैरिज की बात नहीं कर रही हूँ। अगर आप किसी के साथ कोई रिलेशनशिप में हैं, वो कोई भी हो सकता है आपके पर्सनल लाइफ में, चाहे वो आपका पार्टनर हो, क्रश हो, चाहे वो आपका कोलीग हो, फ्रेंड हो, नेबर हो, फैमिली मेम्बर हो, अगर किसी के साथ भी आप एक इस तरह के रिलेशनशिप में है जो टॉक्सिक है, टॉक्सिक मतलब वो पर्सन हमेशा नेगेटिव बातें करते हैं, आपके बारे में भी नेगेटिव चीज़ें फैलाते हैं, तो ऐसे पर्सन से दूर हो जाना बेहतर है। उनसे दूर हो जाइए और जो पॉजिटिव माइंडेड लोग हैं उनसे जुड़िए। टॉक्सिक और नकारात्मक सोच वाले लोगों से दूरी बना लीजिए, ये आपको UNIVERSE कहते हैं। प्रिय दर्शकों, अब देखते हैं अगला कार्ड।
The hierophant, wow, इसका मतलब ये है कि आपको हमेशा ट्रेडिशन को फॉलो करना चाहिए। रीति रिवाज जो आपके कस्टम्स हैं, जो आपका कल्चर है, संस्कृति है, उसे हमेशा फॉलो करेंगे तो आपको लाइफ में सक्सेस मिलेगी। प्रिय दर्शकों, ये कार्ड ये भी बोल रहा है कि आपको अपनी इंट्यूशन की आवाज़ सुननी चाहिए। पूर्वाभास की शक्ति को इम्प्रूव करने के लिए आपको थोड़ा ध्यान करना चाहिए। कभी-कभी मेडिटेशन कीजिए, प्राणायाम कीजिए, उससे आपकी पूर्वाभास की शक्ति इम्प्रूव होगी, बेहतर होगी। आप सही डिसीजन लेंगे अपने करियर में, अपने रिलेशनशिप में भी आप सही डिसीजन लेंगे। वैसे ये कार्ड शादी या विवाह को भी दर्शाता है, तो शायद यूनिवर्स आपके विवाह से संबंधित आपको कोई संकेत दे रहे हैं। अगर आप शादीशुदा नहीं हैं तो शायद आने वाले समय में आपकी शादी हो सकती है। ऑल the best, लेकिन सोच समझ के फैसला लीजिएगा। प्रिय दर्शकों, अब चलते हैं अगले मैसेज की ओर। देखिए, यूनिवर्स आपको बोल रहे हैं कि हमारे चारों तरफ कभी-कभी लोग रहते हैं, हमारे प्रोफेशन में, वर्क प्लेस में या घर में, फैमिली में, लेकिन कुछ समय हमें अपने आप को देना चाहिए। ये हर्मिट कार्ड है, आपको कुछ समय अकेले में बिताना चाहिए, क्योंकि जब तक हम इंट्रोस्पेक्ट नहीं करेंगे, सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन मतलब खुद अपने अंदर झांक के सोचना, अपने अंतर मन में झांक के देखना कि आपको क्या करना चाहिए, ये आपको बहुत ही गहराई से सोचना होगा कि आपके करियर में, प्रोफेशन में या आपके रिलेशनशिप में आपको क्या फ़ैसला लेना चाहिए। ये आपको बहुत ही ठंडे दिमाग से सोचना होगा। उसके लिए मेडिटेशन, कभी-कभी आइसोलेशन, एकांत में रहना बहुत ज़रूरी है। तो कुछ समय अपने आप के साथ बिताइए और सोचिए कि आपका अगला कदम क्या होना चाहिए रिलेशनशिप में या करियर में। अब चलते हैं फाइनल। ये फाइनल मैसेज प्रिय दर्शकों जो आपको यूनिवर्स आज देना चाहते हैं, ये बहुत ही पॉजिटिव है। देखिए, ये the magician card है। The magician ये एक बहुत पॉजिटिव कार्ड है। इसका मतलब ये है कि आप जो चाहे वो बदलाव, पॉजिटिव चेंज आपके जीवन में ला सकते हैं। अक्सर हम पॉजिटिव बदलाव को बाहर ढूंढते हैं। हम सोचते हैं बाहर के लोग शायद हमारे लिए वो संभव कर देंगे, शायद किसी और की वजह से हमारी लाइफ में पॉजिटिव बदलाव आ जाएगा। बल्कि सच तो ये है कि हम खुद अगर चाहें तो अपने जीवन में पॉजिटिव बदलाव जब चाहे ला सकते हैं। स्वामी विवेकानंद जी ने भी कहा है कि जो भी उन्नति, जो भी शक्ति आप चाहते हैं वो आपके बाहर नहीं बल्कि आपके अंदर है। तो प्रिय दर्शकों, आप अपने करियर में या रिलेशनशिप में पॉजिटिव बदलाव ज़रूर ला सकते हैं। उसके लिए आपको क्या चाहिए? आपको मन में साहस चाहिए, आपको आत्मविश्वास की ज़रूरत है, इच्छा शक्ति की ज़रूरत है, पुरुषार्थ की ज़रूरत है, परिश्रम करने की ज़रूरत है। अगर आप ऐसे you know मेहनत करते चले गए, अगर आप पुरुषार्थ में आपने विश्वास किया, तो ज़रूर कोई भी ताकत ऐसी नहीं है, चाहे वो कितनी भी नेगेटिव नकारात्मक क्यों ना हो, कि आपको अपने लक्ष्य से भटका सके। नहीं भटका सकती। हाँ, बाधाएं आ सकते हैं। अभी जैसे मैं आपको ये MESSAGES देना चाहती थी, लेकिन मुझे भी कुछ बाधाओं का सामना करना पड़ पड़ रहा था कुछ समय पहले भी। जैसे मैं ये वीडियो आप तक शेयर करना चाहती थी, लेकिन कुछ प्रॉब्लम्स आ रहे थे, कुछ ऑब्स्टिकल्स आ रहे थे, जो वो भी एक तरह से आप कह सकते हैं नेगेटिव एनर्जीज काम करती हैं प्रिय दर्शकों, जो मुझे भी रोक रही थी। मैं आपको लेकिन ये मैसेज देना चाहती हूँ। तो चाहे मुझे बुखार है, चाहे मेरा गला ख़राब है किसी भी वजह से, लेकिन मैं किसी भी तरह, मुझे अगर आपको ये मैसेज आप तक पहुंचाना है तो मैं पहुंचा के ही रहूँगी, चाहे कितनी भी बाधाएं क्यों ना आए। इसका मतलब ये है प्रिय दर्शकों, हम जब कोई चीज़ ठान लेते हैं कि हम वो करेंगे तो कोई हमें नहीं रोक रोक सकता। हाँ, ऑब्स्टिकल्स या बाधाएं आ सकते हैं, उनसे घबरा मत जाइएगा। वो ज़िंदगी का एक पार्ट होते हैं, उनको पार कीजिए, उनको फेस कीजिए हर चैलेंज को, और अपनी लक्ष्य की ओर आगे बढ़िए। आप अपने जीवन को बदल सकते हैं, आप अपने जीवन में खुशियाँ ला सकते हैं आत्मविश्वास के बल पर, पुरुषार्थ के बल पर। और अगर आप सच में किसी से प्यार करते हैं, किसी को चाहते हैं सच्चे मन से, तो वो आप मैनिफेस्ट कर सकते हैं। वो पर्सन आपकी लाइफ में आ सकते हैं, आपसे जुड़ सकते हैं। ऐसा ज़रूर हो सकता है प्रिय दर्शकों। बस क्या ज़रूरत है? ज़रूरत यही है कि आपको अपने आप पे विश्वास होना चाहिए। अगर आपके इरादे पक्के हैं, अगर आपकी सोच जो है उसमें सच्चाई है, अगर आपके इंटेंशंस प्योर हैं, अच्छे हैं, अगर आपका प्यार सच्चा है, तो ज़रूर आप जो चाहते हैं UNIVERSE आपको वो ज़रूर देती है। तो UNIVERSE आपको मदद करती है उस लक्ष्य तक पहुंचने के लिए। वो लक्ष्य आपके लव लाइफ रिलेशनशिप से जुड़ा हो सकता है, वो लक्ष्य आपके प्रोफेशन से जुड़ा हो सकता है, किसी भी एस्पेक्ट से।
तो उम्मीद है ये जो टैरो डेक ने आपको जो भी MESSAGES आज दिए हैं, इससे आपको डेफिनेटली प्रिय दर्शकों कुछ बेनिफिट मिला होगा और आपको एक आइडिया मिली होगी, मिल गई होगी कि किस तरह से आपको आगे बढ़ना चाहिए। चलिए देखते हैं कि मून ओरेकल, ये मून ओरेकल है, वो आपको क्या गाइडेंस देना चाहते हैं आज के लिए। Dear moon oracle, please guide my viewers. ये टाइमलेस गाइडेंस है। ओके, आपके लिए गाइडेंस आ चुकी है प्रिय दर्शकों। Show the world the real you. Wow, इस मैसेज की गहराई को समझिए प्रिय दर्शकों। Show the world the real you. आप सही में कौन है ये कोई नहीं जानता, ये सिर्फ आपको ही पता है। अगर अभी तक वो आपको नहीं समझे हैं, अगर लोग आपको गलत समझ रहे हैं, अगर आपके पर्सन भी आपको नहीं समझते हैं, तो कोई गम नहीं। आप अपने आप को जानते हैं आप क्या हैं। आत्मविश्वास के साथ आगे बढ़िए, साहस, इच्छा शक्ति के साथ आगे बढ़िए, कर्म के पथ पर, ड्यूटी के पथ पर आगे बढ़िए, धर्म के पथ पर आगे बढ़िए। आप जो चाहते हैं वो ज़रूर आप तक पहुंच जाएगी, आप अपने लक्ष्य तक ज़रूर पहुंच पाएंगे। बस वो जो सफ़र है, उस सफ़र पे आपको ध्यान देना चाहिए। वो सफ़र सबसे ज़रूरी है, वो आपको आपकी मंजिल तक मंजिल तक ज़रूर पहुंचा देगा। तो इसका मतलब है आप इस दुनिया को दिखा सकते हैं कि आप सही में कौन हैं। तो इसके लिए अगर आप ऐसा सोचेंगे कि भाग्य के भरोसे रह के ही गुजारा हो जाएगा, तो ऐसा नहीं है प्रिय दर्शकों। आपको अपने दम पे चीज़ें बदलनी होगी, अपने बल पर, आत्मविश्वास के बल पर <clears throat> आप जो भी पॉजिटिव चेंज चाहते हैं वो आपको अपने जीवन में लाना होगा। तो ही <clears throat> divine energies, angels, universe, परमात्मा आपका साथ देंगे। तो उम्मीद है आपको इस रीडिंग से कुछ ना कुछ गाइडेंस मिली होगी प्रिय दर्शकों। चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और जाते जाते मैं ये बोलना चाहती हूँ कि जो पुअर एंड नीडी है, ज़रूरतमंद लोग हैं, उनके लिए हमेशा दया की भावना होनी चाहिए। अगर उनके लिए आप कुछ भी करते हैं तो याद रखिएगा, उनकी किसी भी तरह से मदद करते हैं तो डिवाइन एनर्जीज, UNIVERSE की तरफ से आपको ज़रूर मदद मिलेगी। जब आपको मदद की ज़रूरत होगी, गाइडेंस की ज़रूरत होगी, आपको UNIVERSE ज़रूर गाइडेंस देगी। <clears throat> अपना ध्यान रखिए प्रिय दर्शकों, मिलते हैं अगली बार। नमस्ते।